बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour इसे टर्न कर लेंगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट और अच्छा बना है। आज मैं आपसे हुंजा के बहुत ही मज़ेदार कबाब की Recipe शेयर कर रही हूँ। अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो लाल सब्सक्राइब को क्लिक कर दें, साथ में ये जो बेल का आइकॉन है इसको क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने से आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की Recipe स्टार्ट करते हैं। एक किलो चिकन का कीमा ले लिया है। इस तरह से कीमा लेंगे, इसे अच्छी तरह से प्रेस करेंगे ताकि इसमें से जो भी कोई एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इसे चॉपर मशीन में डालते जाएंगे। इस प्रोसेस की वजह से इंशाल्लाह कबाब टूटेंगे नहीं। ये देखिए इतना पानी इसमें से निकल आया है जी। इसके साथ ही तकरीबन बीस पच्चीस हरी मिर्चें ले ली हैं। ये पतली और छोटे साइज़ की हैं जो कि जायके में तेज़ होती हैं। ये आपको दिखाने के लिए रखी थी। इसके साथ ही इसे कटिंग कर लेते हैं। इसे भी चॉपर मशीन में डाल देंगे। अगर आप चॉपर मशीन इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो हरी मिर्चों को अच्छी तरह से पीस लें और मीट शॉप से कीमा आप डबल दफ़ा निकलवा लीजिएगा ताकि अच्छी तरह बारीक हो जाए। जिसके साथ ही इसे साइड पे करते हैं और प्याज कटिंग कर लेते हैं जी। इसके लिए दो दरमियाने साइज़ के प्याज ले लिए हैं। जो मेरी वीडियोस रेगुलरली देखते हैं वो ये जानते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा डिटेल बताती हूँ, यानी ये चीज़ कर लें तो अच्छा है, वो कर लें तो नुकसानदेह है। तो अब रमज़ान के लिए मैं कोशिश कर रही हूँ थोड़ी शॉर्ट वीडियो बनाऊँ। सो प्याज को सिर्फ ऑमलेट कट कर लें, मैं कटिंग का प्रोसेस नहीं दिखाऊंगी, वो तो सभी को आता है। लेकिन देखें ये बहुत अहम पॉइंट है। ये देखें प्याज का नीचे का हिस्सा है और ये जहाँ से जड़ साथ मिली होती है, इस हिस्से को लाजमी इस तरह से करके राउंड कट करके निकाल दिया करें। इससे हांडी या जो चीज़ भी आप बनाएं उसका जायका ख़राब हो सकता है जी। आप इसमें एक छोटा प्याज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा प्याज मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इससे एक तो कबाब सॉफ्ट बनेंगे, दूसरी इनकी मिकदार ज़्यादा हो जाएगी। इसे शामिल कर देंगे जी। नमक इस तरह से भर के एक टेबल स्पून लेंगे और छुरी की मदद से इस तरह से लेवल कर लेंगे।
नमक को भी इसमें डाल देंगे। जी अब बारी आ गई लहसुन अदरक की। जी अगर आपके पास लहसुन अदरक का पेस्ट है तो आप तीन टेबलस्पून ले लीजिएगा। इस तरह स्टेनर में रखिएगा, इसको प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसमें जो भी लिक्विड है वो निकल जाए। और अगर इसी तरह आपके पास ग्रीन चिली सॉस है और आप मिर्चों को नहीं पीसना चाहते तो आप फाइव टू सिक्स टेबलस्पून ले लीजिएगा। इसी तरह स्टेनर में प्रेस कर लीजिएगा, इसमें शामिल कर दें। छः सात लहसुन के पीसेस, इसी तरह ढाई इंच का अदरक का टुकड़ा है, इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। जी देखिए मैंने हल्का सा ही इसे पीसा है, बाकी चॉपर मशीन खुद ही इसे बारीक पीस लेगी। जी इसे भी शामिल कर देंगे। जी कुछ मसालों को बाद में इसमें शामिल करेंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बारीक पीस किया है। इसे एक बड़े प्लेटर में शिफ्ट करते हैं। जी इसके साथ ही इसमें कुछ और स्पाइसेस ऐड करते हैं। हाफ क्रश खुश्क धनिया, ये तीन खाने वाले चम्मच है। एक चाय की चम्मच भर के गरम मसाला पाउडर। कबाब में क्रिस्पी सा जायका लाने के लिए और इसकी क्वांटिटी बढ़ाने के लिए इसमें कुछ चीज़ें शामिल करेंगे। दो टेबलस्पून भर के इसमें मकई का आटा शामिल करेंगे। ये देखिए इस तरह से भर के लिया है। जी इसमें चावल का आटा चार खाने वाले चम्मच ये शामिल कर देंगे। कुकिंग ऑयल दो टेबलस्पून, दालचीनी के कुछ नरम टुकड़े, इसी तरह तीन लौंग हैं, एक चाय के चम्मच काली मिर्च है, इसे फ्रेश ग्राइंड कर लेंगे, इसे भी डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं तो एक टेबलस्पून भी काली मिर्च का पाउडर इसमें शामिल कर सकते हैं। चावल का आटा डालने का ये फ़ायदा है कि प्याज की वजह से जो फालतू नमी आ गई थी इसको भी ये एब्जॉर्ब कर लेगा और मिक्सिंग के बाद कबाब का ये मसाला बिल्कुल खुश्क होगा जिस तरह का हमें चाहिए। बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। जिसे फ्रीज़ करने के लिए एक ट्रे पे बटर पेपर लगा दिया है। जी कबाब बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए रेगुलर कोई भी आपके पास इस तरह की जो चम्मच हो वो ले लें। हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, थोड़ा सा चिकन का मसाला ले लेंगे, थोड़ा सा सा चिपटा कर देंगे इसे। इसके सेंटर में इस तरह से चम्मच रखेंगे और इस तरह से इसे इस तरह से इसको नीचे की तरफ हिलाते हुए लेके जाएंगे।
तो इसे भी चेक कर लेंगे कहीं से भी चम्मच नज़र ना आ रही हो। जैसे ये नज़र आ रही है तो इस तरह से इसको अंदर की तरफ ले जाएंगे। एक ही चम्मच इस्तेमाल करने से एक तो कबाब का साइज़ एक जैसा होगा। ये देखिए इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता करके चम्मच को खींच लेंगे और कबाब को इस तरह से रख देंगे। इसको इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देंगे। जी ये देखें काफ़ी सारे कबाब तो मैंने बना लिए, लेकिन इसमें एक पॉइंट मैंने आपसे डिस्कस करना था। देखिए जब चम्मच से उतारे थे तो ये इस तरह से हैं और काफ़ी मोटे हैं। ये मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। तो अगर हम इन्हें फ्राई करेंगे तो इसकी मोटाई में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा। इनको बनाने के बाद इस तरह हाथ से थोड़ा सा इसे चिपटा कर लेंगे, जिस कदर मुमकिन हो पतला कर लेंगे। तो तीन साल हम लोग एबटाबाद में रहे हैं तो ये इसे चिपटा करते मेरे जहन में आ गया। वहाँ लोग कहा करते थे कि शिलिंग हो जाएगा हज़ारा की ज़ुबान में। तो यही चीज़ है कि हम इसे जिस कदर पतला रखेंगे उस कदर अच्छे कबाब बनेंगे। जी कबाब को बनाने का सिलसिला तो जारी है। इसके साथ ही हम फ्राई पैन रखते हैं और इनको फ्राई करते हैं, साथ साथ बनाते जाएंगे। जी इसके लिए एक पैन को तीन चार मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो डीप फ्राई कर लें, चाहे तो शैलो फ्राई, या आपकी अपनी मर्ज़ी है। जी कबाब को डालते हीट को बिल्कुल लो कर देंगे। लो हीट पे बहुत अच्छी तरह ये अंदर से गल जाएंगे। कबाब को फ्राई होते तकरीबन छः मिनट हो चुके हैं। इसे टर्न कर लेंगे। जी तकरीबन बारह मिनट लगे हैं और इसमें से काफ़ी सारे कबाब पे अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया, इन्हें निकालेंगे। जी सर्व करने के लिए प्लेटर को तैयार कर लिया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट और अच्छा बना है। जी घर के जो मेंबर्स कम मिर्च पसंद करते हैं उनके लिए मैंने ग्यारह कबाब इस तरह से बना लिए हैं। कुछ को मैंने फ्राई कर लिया है। हाफ मसाले को हम बर्गर और रोल पराठा बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। सो इसमें मिर्च की क्वांटिटी कोई ज़्यादा करते हैं, एक टेबलस्पून अधकुटी सुर्ख मिर्च। इनके कबाब बना के फ्रीज़ कर देंगे और जब भी ज़रूरत होगी निकाल लेंगे। जी इन कबाब को इसी तरह हम फ्रीज़ कर देंगे। जी एक किलो कीमे से तकरीबन उन्नीस कबाब बन गए हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इसके बगैर आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगा। वीडियो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।
इसके साथ ही ज़रूरी बात कि कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे आगाह करिएगा कि आपसे किस तरह से बने हैं। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।